हेलो स्टोडेंट आज हम करते हैं क्लास 11 में मैस में स्मुच्चे की वर्क्षिट 13 अगस्त को आई है जो इसमें देखो क्या है सबसे पहले कोश्चन फर्स्ट है ए देरेके स्मुच्चे 1,0,2 बी देरेके स्मुच्चे 3,2,7 तब ए यूनियन यू है यह इसको कहता है यूनियन और A इंटरसेक्षिन भी ग्यात कीजिए ठीक है अब यूनियन में क्या होते हैं जो A और B स्मुच्चे के अंदर जो भी अविव हैं वो सारे के सारे लिखने हैं और जो दोनों में आ रहा है उसको A की बार लिखने है तो देखो कहा है सबसे पहले क्या लिखेंगे हम A यूनियन बी बराबर में क्या आ जाएगा सबसे पहले अविव एक फिर जीरो फिर दो उसके बाद है तीन दो आ चुक है पहले तो इसको एक ही बार लिखेंगे क्योंकि दोनों में आ रहा है फिर साथ ठीक है और A intersection B निकालना तो इसको मैं यहां लिख देता हूँ intersection का मतलब है कि जो दोनों में आ रहा है तो दोनों में A की अविव आ रहा है दोनों में जो common अविव दो तो हमने दो लिख दिया ठीक है यह तो होगया first question second question में क्या है कि A तो दे रहा है ABCD और B दे रहा है BCDE तो A माइनस B और B माइनस A ग्याद करने है A माइनस B का मतलब क्या होता है कि common अविव को छोड़ देंगे और जो पहला समूच्च है उसमें जो अविव बच जेंगे वो लिख देंगे अब इनमें देखो जो common अविव है वो BCD हैं दोनों में तो A माइनस B कर रहे हैं तो A में जो अविव बच गया वो बच गया A ऐसे हम B माइनस A निकाल लेंगे तो दोनों में जो common अविव है उनको छोड़ देंगे BCDE और B में जो अवय बज़ेगा वो आज़ेगा E और इसको समुच्चे में लिख दिया ठीक है तीसरा question है A union B को चायंकित किजिए यह वे नरेक है A union B का मतलब होता है कि सारे अवय लेने तो यह पूरा जो figure है जो वेन डाइग्राम इस पूरे को चायंकित कर देंगे ठीक है इसके बाद है fourth question fourth question है रिक स्थानों की पूर्ती किजिए रिक स्थानों की पूर्ती में देखो A union 5 निकालना है तो A union 5 5 होता है रिक समुच्चे है union लेंगे तो जो बड़ा समुच्चे आ जाता है और दूसरा है A intersection 5 5 में कोई भी अव्यब नहीं होता तो जब इन दोनों का intersection लेंगे तो रिक समुच्चे ही आएगा अब देखो क्या है पांचवा question पांचवा question में क्या है A minus B और B minus A निकाल कोछ आयंकित करना है A minus B का मतलब होता है सिरफ A तो जहाँ A है उसी को ही करेंगे जहाँ सिरफ A है common को नहीं तो यह तो हो गया A minus B और B minus A का मतलब सिरफ B तो जहाँ जहाँ B है ना अकेला B आ रहा है जिसमें common को छोड़के तो यह हो जएगा B minus A ठीक है इस टाइप से आपने इसके worksheet को complete करना है और book के questions को भी prepare करने ओके